हेलो दोस्तों, मेरा नाम है ज्योति और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ cor 3 tablet के बारे में कि यह टैबलेट क्या है, यह किस काम आता है, इसको कैसे यूज़ किया जाता है, इसको यूज़ करने से क्या फ़ायदा मिलता है और इसके क्या साइड इफेक्ट है और इसकी प्राइस क्या है। तो अगर आप इन सभी जानकारियों को अच्छे से जानना चाहते हैं तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। cor 3 tablet एक तरह की दवाई है जो कि एनीमिया को ठीक करने में काम आती है और यह दवाई विटामिन की कमी को भी पूरा करती है। ये एक vital supplement है जो कि folic acid को सही मात्रा में प्रोवाइड करता है। यह folic acid women के लिए ज़रूरी होता है। यह टैबलेट अच्छे स्वास्थ्य और ग्रोथ के लिए हेल्दी रेड ब्लड सेल्स और नर्वस सेल्स को स्टिमुलेट करके आपकी बॉडी की हेल्प करता है। यह टैबलेट मेमोरी और ब्रेन कॉग्निटिव फंक्शन को मेंटेन करने में भी आपकी बॉडी की हेल्प करता है। ये टैबलेट रेगुलरली लेने से आपकी विटामिन बी ट्वेल्व की कमी भी ठीक हो जाती है और साथ ही साथ इसे यूज़ करने से आपकी ओवरऑल हेल्थ भी ठीक होती है। ये टैबलेट प्रेगनेंसी के टाइम वुमेन्स को folic acid की मात्रा को बनाए रखने में काम आती है और अन्य कई बेनिफिट भी इससे मिलते हैं। तो आप बात करते हैं इसे किस तरह यूज़ करना चाहिए। आप ये टैबलेट खाने के साथ और खाने के बिना भी ले सकते हैं। इसकी डोज और ड्यूरेशन आपको आपका डॉक्टर ही बताएंगे। इसकी डोज आपके ट्रीटमेंट पर डिपेंड करेगी, पर अगर आप जल्दी ठीक हो जाती हैं तो इसे लेना बंद ना करें। आप इसे अपने डॉक्टर के कहने पर ही बंद करें। अगर बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट की तो इस टैबलेट को लेने से वैसे तो कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, पर अगर आप इसे बताई गई डोज से ज़्यादा यूज़ करेंगे तो आपको इससे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि ब्लड प्रेशर में फ्लैक्चुएशन होना, जी में चलना और पेट खराब होना, ये सब साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपको इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट हो रहे हैं तो आप इसके बारे में डॉक्टर से बात करें। अगर आपको लीवर या फिर किडनी की कोई प्रॉब्लम है तो आप ये दवाई ना लें। इस टैबलेट को बताई गई डोज से ज़्यादा भूल कर भी ना लें, वरना आपको इसी दिक्कत हो सकती है। इसे यूज़ करने से पहले इसके लेबल को अच्छी तरह से पढ़ लें और इसकी एक्सपायर डेट भी चेक कर लें और अगर एक्सपायर हो जाती है तो आप इसका यूज ना करें। अगर बात करें इसकी प्राइस की तो आपको इसके पंद्रह टेबलेट की एक स्ट्रिप दो सौ रुपये से लेकर ढाई सौ रुपये तक मिल जाएगी। तो बस इतना ही। तो अगर आप लोग को ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.